Haldwani के मेडिकल कॉलेज में बिजली के बिल लेकर हैरान करने वाला मामला सामने आया है। दरअसल यहाँ खाली पड़े कोविड अस्पताल का बिजली बिल पिचहत्तर लाख रुपए आया। Haldwani के मेडिकल कॉलेज परिसर में डीआरडीओ द्वारा बनाए गए 500 बेड के कोविड अस्पताल को दिसंबर में छह महीने का समय पूरा होने जा रहा है। वहीं मेडिकल कॉलेज प्रबंधन ने आगे के संचालन को लेकर उत्तराखंड शासन से दिशा निर्देश मांगे हैं। आपको बता दें कि इस कोविड अस्पताल का शुभारंभ जून माह में कोविड की दूसरी लहर के दौरान हुआ था, जिसकी समय सीमा छह महीने की तय की गई थी। पिछले छह माह में इस कोविड अस्पताल में 77 कोविड मरीजों का इलाज हुआ। वर्तमान में यहाँ कोविड का एक ही मरीज भर्ती है। इस अस्पताल में डॉक्टर, स्टाफ, नर्स और मरीज के इलाज की जिम्मेदारी मेडिकल कॉलेज को सौंपी गई थी। डीआरडीओ द्वारा तैयार इस कोविड अस्पताल के बिजली का बिल करीब पिचहत्तर लाख हो चुका है, जिसका भुगतान होना बाकी है। वहीं वर्तमान में कोविड के मरीज न के बराबर हैं, लिहाजा कोविड अस्पताल की देखरेख और अन्य खर्चे लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में डीआरडीओ द्वारा बनाए गए अस्पताल के संचालन को लेकर अब संशय बरकरार है कि सरकार कोविड अस्पताल के संचालन को आगे बढ़ाती है या बंद करने का निर्णय लेती है।
आ, ये जून में 9 जून से हमने चालू किया था सब था तब कोविड की पीक पेशेंट्स आ रहे थे वो थे तब उसको देखते हुए कि और मरीज आएँगे तो वहाँ करना होगा जबकि अस्पताल भी थे। लेकिन उसके बाद कोविड के केसेस लगातार डिक्लाइन होते गए और तैयारी पूरी थी 125 बेड की आईसीयू थी 300 बेड जनरल बेड से तो तैयारी पूरी है वो है। और उसी क्रम में उसमें मैन पावर भी करी गई और स्टाफिंग भी करी गई वो है। और वो अस्पताल एज अ फंक्शनल स्टेट तो बिल्कुल राजी है, लेकिन चूँकि मरीज़ कम है और आज की तारीख में एक ही मरीज़ है जो काफ़ी सीरियस है, वहाँ उसका उपचार चल रहा है वही है। अभी तो मरीज़ नहीं आ रहे हैं, लेकिन ये कहना कि होता है कि थर्ड वेव की बात होती है या हो सकता है कभी आगे आएँ तो उसके लिए एक इस्टेब्लिशमेंट तैयार रखा हुआ है। छः महीने इसको दिसंबर में पूरे हो जाएंगे। अब ये शासन लेवल का डिसीजन होगा कि आगे एक्सटेंड होना कितना है करना होगा कि वो होगा, क्योंकि एक बार अगर इसको डिसमेंटलिंग होती है तो वो भी अपने आप में एक बड़ी एक्सरसाइज है, फिर उसको नया तो करना मुश्किल है, लेकिन ये गवर्नमेंट बेस्ड डिसीजन होंगे। हमने गवर्नमेंट को अवगत भी करा दिया इसमें कि सब आके क्या निर्णय जो मार्गदर्शन में करें करें।
इसका बिल भी बहुत ज़्यादा हो गया सर बिजली का, उसके लिए भी आप लोगों ने कोई।
अब देखिए बड़ा यूनिट है तो उसकी रनिंग कॉस्ट आती हैं, स्टाफिंग एक हुई, मैन पावर अलग हुई, बिजली का बिल हुआ, रनिंग कॉस्ट है। ये बिजली का भी बड़ा हाई लोड दिया गया था क्योंकि वो दिया गया था कि पाँच सौ बेड फुल होंगे, उसके हिसाब से उसकी एयर कंडीशनिंग, उसकी डक्टिंग, उसकी आई सी यूज़ ये सब चलेंगे, उनके हिसाब से बनाया गया था। तो लोड टेम्प्रेरी कनेक्शन लेगा तो उसके कुछ रेट्स भी ज़्यादा होते हैं। तो रफली अभी तक करीबन seventy two seventy five lakhs के आसपास उसका बिल है, जो भी आउटस्टैंडिंग है। गवर्नमेंट से कहा कि उसका पेमेंट भी होना है, उनका आता है। उनसे गवर्नमेंट वहाँ पावर कॉर्पोरेशन में लिखा भी है उसका लोड थोड़ा घटा दें, जैसे वन वीकेंड वर्क है तो कुछ कैसे टेम्प्रेरी घटाएंगे, उसमें लगे हुए हैं। मैन पावर की जहाँ बात थी, डॉक्टर्स नर्सेज तो हमारे सुशीला तिवारी अस्पताल के वहीं दिए गए थे, तो अलग से रिक्रूटमेंट से नहीं करे गए थे।
कुछ और हैं कि डेटा एंट्री ऑपरेटर हैं, हाउस कीपिंग स्टाफ है, वो है, वो डीआरडीओ अपने स्तर से कराए थे, उनका वो भुगतान वो खुद करते हैं, उससे हमारा लायबिलिटी नहीं है।
Haldwani में बनाया गया कोविड केयर सेंटर अब सफ़ेद हाथी साबित होता जा रहा है, क्योंकि लगातार इसके जो खर्चे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। क्योंकि इस इंफ्रास्ट्रक्चर जो यहाँ पर बनाया गया था कोविड केयर सेंटर का, इसका जो करार है वो दिसंबर तक है सरकार के साथ, लेकिन उसके बाद इस कोविड केयर सेंटर को संचालित किया जाएगा या इसे वाइंड अप किया जाएगा, इस पर अभी संशय बरकरार है। हालांकि मेडिकल कॉलेज ने सरकार को इस पर एक पत्र लिखा है और ये कहा है कि इस पर स्पष्ट स्थिति जो है स्पष्ट करें कि इसे आगे चलाया जाएगा या इसे वाइंड अप किया जाएगा। कारण इसका जो बिल है पिछले छः महीनों का बिजली का बिल पचहत्तर लाख रुपए का आया है और उसके बाद मेडिकल कॉलेज को इस पत्र एक सरकार को लिखने के लिए बाध्य होना पड़ा है। Haldwani से तारा जोशी, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।